Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखें ज्यामिति। ज्यामिति में हमने कोण देख लिया है और आज हम जो देखने वाले हैं वो है त्रिभुज। तो आइए त्रिभुज के बारे में जानकारी लेते हैं। यहाँ पे देखिए कुछ पॉइंट है, उन्हें देख लेते हैं। तीन रेखाओं से बनी एक सरल बंद आकृति को हम त्रिभुज कहते हैं, यानी कि तीन रेखाएं हैं, एक, दो और तीन। ये तीन रेखाएं मिलकर क्या बनाती हैं? त्रिभुज। इसमें तीन शीर्ष, शीर्ष ये जो देख रहे हैं कोना जिसे हम कह सकते हैं, तीन शीर्ष होती हैं, तीन भुजाएं, एक दो तीन, यानी कि तीन लकड़ियों को रखकर या तीन रस्सियों को रखकर या तीन चीजों को रखकर हम त्रिभुज बना सकते हैं, इसलिए उसकी तीन भुजाएं हैं और तीन कोण होते हैं। तो ये देखिए अंदर ये क्या है, ये तीन कोण होते हैं। क्लियर हुआ? आगे देखिए, तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है। अब ये तीनों कोण चाहे जितने अंश के भी हों, लेकिन इनका योग बराबर 180 अंश ही होगा। यानी कि ये बात आपको याद रखनी है कि एक त्रिभुज के अंतः कोणों का योग कितना होता है, 180 अंश। आइए आगे देखते हैं त्रिभुज के प्रकार। देखिए त्रिभुज के दो प्रकार हैं। यहाँ से हम त्रिभुज को भुजाओं के आधार पर भी जानते हैं और कोणों के आधार पर भी भुजाओं त्रिभुज को जानते हैं। तो देखिए भुजाओं के आधार पर कौन से कोण हैं? समबाहु त्रिभुज। समबाहु, सम मीन्स बराबर, बाहु मीन्स भुजा, जिसकी तीनों भुजाएं, क्योंकि तीन ही भुजा हैं, जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हो उसे हम समबाहु त्रिभुज कहते हैं। यानी कि अगर ये दो सेंटीमीटर का है तो ये भी दो सेंटीमीटर और ये भी दो सेंटीमीटर का होगा, तो ये क्या हो गया, समबाहु त्रिभुज। अगला है समद्विबाहु त्रिभुज। सम मिस बराबर, द्वि मिस दो, बाहु मिस भुजाएं, इसकी दो भुजाएं बराबर हो वो समद्विबाहु त्रिभुज होगा। जैसे ये आपकी दो सेंटीमीटर की, ये दो सेंटीमीटर की, तो यहाँ से ये जो भुजा अब यहाँ से मिल रही है ये अलग साइज की हो जाएगी। तो यहाँ पे ये भुजा और ये भुजा क्या है, ये बराबर होगी, तो यानी कि दो भुजाएं यहाँ बराबर है, तीसरी अलग है। अगला है विषमबाहु त्रिभुज। देखिए ऐसे त्रिभुज में जो तीन भुजाएं हैं वो तीनों का साइज अलग अलग रहेगा। मान लीजिए ये एक पांच सेंटीमीटर है, ये दो सेंटीमीटर, अब इसको इसको मिलाने वाली जो रेखा हम बनाएंगे उसका साइज और बड़ा आएगा। तो यानी कि यहाँ पे देख रहे हैं कि तीनों भुजाएं अलग अलग हैं, तो ये हो गया आपका विषमबाहु त्रिभुज। अब देखिए यहाँ पे कोण के आधार पर देखते हैं। कोण के आधार पर न्यून कोण, न्यून कोण किसे कहते हैं, जिसका मान नब्बे अंश से कम होता है। तो मान लीजिए हम यहाँ एक त्रिभुज लेते हैं, ये हमने ले लिया, यहाँ पे आप देखेंगे अगर इस तरह से कोण बनाते हैं तो इसका तीनों कोणों का मान नब्बे साठ अंश आएगा। तो ये आपका क्या कहलाता है, न्यून कोण, जिसमें तीनों कोण आपके नब्बे अंश से छोटे होंगे। तीनों कोण एक नहीं, तीनों कोण नब्बे अंश से छोटे होंगे, वो क्या कहलाएगा आपका न्यून कोण। फिर दिया है समकोण त्रिभुज। समकोण त्रिभुज, समकोण, समकोण कैसे बनेगा, एक पड़ी रेखा पर एक खड़ी रेखा क्या कहलाएगी, समकोण। तो ऐसे में अगर एक कोण यहाँ पे समकोण बनता है और यहाँ से क्या है आप इसे मिला देंगे तो ये क्या बना है, समकोण त्रिभुज, क्योंकि इसमें एक कोण समकोण बन रहा है, इसलिए क्या कहलाएगा ये समकोण त्रिभुज।
आगे दिया है अधिक कोण त्रिभुज। अधिक कोण, अधिक कोण का मान क्या है, जिसका मान 90 अंश से अधिक और 180 अंश से कम हो वो आपका अधिक कोण होता है। यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसमें एक कोण उसका 180 अंश से कम और 90 अंश से बड़ा हो, यानी कि कुछ इस तरह का कोण बनेगा। ये क्या बन गया आपका अधिक कोण, क्योंकि यहाँ जो कोण बन रहा है वो 90 अंश से अधिक और 180 अंश से छोटा बन रहा है। आगे चलते हैं, अब देखिए पॉइंट से रिलेटेड आपसे पॉइंट जरूर पूछ देगा। जैसे लिख देगा किसी त्रिभुज के अंतर दो कोणों के समद्विभाजक द्वारा बनाया कोण बराबर कितना होता है, तो आपको ये सब जानकारी होगी तो आप वहां पे टिक लगा पाएंगे। तो आइए देखते हैं इसे भी। यह किसी त्रिभुज के अंतः दो कोणों के समद्विभाजक द्वारा बनाया गया कोण समकोण तथा तीसरे कोण के आधे के बराबर होता है। ऐसे प्रश्न जब भी आए तो आप पिक्चर ड्रॉ जरूर करिए, क्योंकि जब तक आप उस पिक्चर को बनाएंगे नहीं जो यहाँ पे बताया जा रहा है तब तक इस सवालों को लगाना पॉसिबल नहीं होगा। देखिए इस बनाते हैं हम एक त्रिभुज बनाते हैं। यहाँ पे त्रिभुज का कोई मान नहीं है इसलिए आप कोई भी त्रिभुज बना सकते हैं। तो हमने ये त्रिभुज बनाया, ये हमने न्यून कोण वाला त्रिभुज बनाया। तो यहाँ पे इसका मान भी 60 अंश है, इसका मान भी 60 अंश और यहाँ पर जो कोण बन रहा है इसका मान भी 60 अंश है। कह रहा है कि बनाएगा समकोण और समद्विभाजक द्वारा दो कोणों के जो अंतः दो कोण है उसके समद्विभाजक द्वारा, अंतः अंत में ये आपके अंतः कोण हुए और किन्हीं दो कोणों के समद्विभाजक द्वारा, मान लीजिए हम इसी समद्विभाजक कर देते, समद्विभाजक में कोणों का बराबर बराबर दो में विभाजन हो जाएगा। तो चाप प्रकार की सहायता से जब आप यहाँ काटेंगे तो ये आपका ऐसे आ जाएगा। ये कितने अंश का कोण बचा, 30 अंश का। इसे हम करेंगे तो ये क्या आएगा आपका, ये भी आपका 30 अंश का बचेगा। और क्या है, क्या रहा है समकोण, जब हमने काट दिया समत्रिकोण द्वारा बनाया गया कोण समकोण। अब कौन सा कोण बन रहा है यहाँ पे, ये कोण बन रहा है, क्योंकि त्रिभुज का ये कोण भी हमें मिल चुका है, ये त्रिभुज कोण भी हमें मिल चुका है। कितने कितने का लिखते चलते हैं, प्लस तीस। अब हमको पूछा है जो नया कोण है समकोण तथा तीसरे कोण के आधे के बराबर होता है, जो नया कोण मिला है वो कौन है समकोण। समकोण मतलब नब्बे अंश तथा तीसरे कोण के आधे के बराबर होता है। तीसरे कोण का अगर हम आधा करेंगे तो क्या होगा, तीस होगा, और नब्बे और तीस जोड़ देंगे तो हमारा आ जाएगा एक सौ बीस। तो कह रहा है कि ये कोण कितने का आया, एक सौ बीस अंश का आया। तो एक सौ बीस अंश देखिए हमें मिल चुका है। ये कोण कितने का है, एक सौ बीस अंश का, तो प्लस यहाँ पे एक सौ बीस कर दीजिए। इसको जोड़ने पर अगर इस कोण का हमें मान निकल जाए, मिल जाएगा। करते हैं बारह छह अट्ठारह, एक सौ अस्सी अंश आ गया। यानी कि क्या है ये पॉइंट जो रीजन बताया गया ये सही पॉइंट है। क्या है, फिर से एक बार ले, किसी भी त्रिभुज के अंतः दो कोणों को जब हम दो समद्विभाजक प्रक्रिया द्वारा इन्हें बांटेंगे तो जो नया कोण बनेगा यानी कि ये कोण कितने का होगा, नब्बे अंश प्लस तीसरा कोण, क्योंकि तीसरा कोण तो यही है, यही छूट रहा है हमसे। इस तीसरे कोण का आधा ले लेंगे तो हमें इस कोण का मान निकल जाएगा। अब अगला देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनकर आएगा। प्रश्न ये समझ लिया आपका प्रश्न है और यहाँ पे ऑप्शन ही आपसे एक सौ बीस, नब्बे, तीस, चालीस करके ऑप्शन दे देगा। आगे देखिए, यहाँ हमने लिखा है, लिया है किसी त्रिभुज के बाह्य दो कोणों के समद्विभाजक द्वारा बनाया गया कोण समकोण तीसरे समकोण माइनस तीसरे कोण का आधा। पिक्चर को बनाइए। यहाँ पे हमने एक पिक्चर बना लिया। कह रहा है ये भी यहाँ पे साठ का हो गया, ये भी साठ का हो गया और ये भी हमारे साठ का हो गया। बोला किसी त्रिभुज के बाह्य दो कोण, अब बाह्य देखिए ये तो अंतः कोण है, बाह्य कोण कौन सा होगा? आप किसी भी बराबर की दो रेखाओं को बाहर कर दीजिए। हमने इसको बाहर कर दिया और बड़ी कर दिया और यहाँ पे इसे थोड़ा सा और बाहर कर दिया। बाह्य कोण आपका बनेगा, ये आपका बाह्य कोण आ गया, ये बाह्य कोण। एक रेखा पे कितने अंश का कोण बनता है? 180 अंश का। और कितने अंश का हमको ऑलरेडी पता है? 60 अंश का हमको ऑलरेडी पता है। तो बचा कितना? ये कितने का हुआ आपका? 120 अंश का कोण हुआ। ये 120 का है और ये भी 120 अंश का कोण हुआ। अब क्या है, क्या रहा है ये देखिए, पहले जो हमें बाह्य कोण मिले हैं इन कोणों को हम समद्विभाजक करें तो हमें जो नया कोण मिलेगा। अब नया कोण क्या मिल रहा है ये देखिए, हम इसको समद्विभाजक करते हैं ऐसे और यहाँ से इसको करते हैं ऐसे, तो नया कोण कहाँ है? ये कोण तो हमें मिल चुका है, ये कोण मिल रहा है, ये कोण हमारा बाकी है। तो कह रहा है इस कोण का मान क्या होगा, इस कोण का मान निकालना, निकालते हैं। कह रहा है समकोण, समकोण मतलब नब्बे माइनस तीसरे कोण का आधा। हमने इस कोण को देखा, इस कोण को देखा, अब तीसरा कोण कौन सा बचा आपका? ये बचा, और इसका आधा यानी कि तीस कर देंगे तो हमें इस कोण की वैल्यू मिल जाएगी। क्या मिलेगी? साठ अंश मिलेगी। तो यहाँ भी आप देखेंगे तो देखिए ये साठ हमको मिला है, ये हमारा बचा एक सौ बीस। एक सौ बीस को अगर हम आधा जस्ट करते हैं तो ये हमें साठ ही तो मिलेगा। ये साठ है तो ये भी साठ ही मिलेगा। छह छह बारह छह अठारह, कितना आ गया? एक सौ अस्सी अंश, यानी कि ये हमारा सही है। अब देखिए यहाँ पे हम पीछे बताना भूल गए, यहाँ पे देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे जो कोण बन रहा है वो अधिक कोण बन रहा है, ध्यान दीजिए यहाँ पे कौन सा कोण बन रहा है? अधिक कोण। और यहाँ पे कौन सा कोण बन रहा है? आपका न्यून कोण, क्योंकि वो नब्बे अंश से छोटे का मान दिखा रहा है तीनों इसके कोण। तो कौन सा कोण बनाइए? न्यून कोण, त्रिभुज, त्रिभुज। आगे देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जरूर याद रखिएगा। किसी त्रिभुज के अंतः एक कोण के समद्विभाजक द्वारा तथा बाह्य कोण के समद्विभाजक द्वारा कोण जो डी बन रहा है वो ए अपान टू होगा। कैसे, एक बार देखते हैं। पहले किसी त्रिभुज को बनाते हैं, हमने एक त्रिभुज बना लिया, ये एक त्रिभुज बना लिया। कह रहा है कि अंतः एक कोण, मान लीजिए हमने साठ साठ का ही लिया है, ये साठ, ये साठ, ये साठ। कह रहा है एक कोण अंतः और एक समद्विभाजक द्वारा, एक बाह्य कोण के समद्विभाजक द्वारा हम इस कोण के समद्विभाजक करते हैं तो ये कितने अंश का कोण बनेगा? तीस अंश का। कह रहा है एक बाह्य कोण, तो इसको आगे कर लेते हैं, यहाँ से इसका आधा करेंगे, ये साठ है तो इसका आधा ये क्या है? एक सौ बीस, इसको आधा करेंगे तो ये आधा ऐसे होगा। अब इस त्रिभुज का हम नाम दे देते हैं A B C and D.
बन गया। क्या कह रहा है कि हमने कर दिया, समद्विभाजक कर दिया, तो कोण डी, कोण डी यानी कि इस कोण का जो मान आएगा वो क्या आएगा, तो कोण डी बराबर ए, कोण ए कौन सा है हमारा ये, और ये कितने अंश का है ये भी पता चल जाएगा। देखिए आपका यहाँ पे साठ का हमने ऑलरेडी लिया था, हो सकता है आपके एग्जाम में नौ दे, लेकिन कहीं ना कहीं से आपको ये इशारा जरूर करेगा कि आपके तीनों कोण कितने अंश के होते हैं, या अगर नहीं भी देता तो आप यही इसकी वैल्यू निकाल देंगे, कोण डी बराबर ए अपान टू, कोणों के नाम दिए होंगे उसी बेस पर आप यहाँ पे लगा देंगे। तो क्या है डी का मान हमने यहाँ पे देखा था कितना था, ये साठ था, तो साठ बटे में दो कर दीजिए तो डी बराबर क्या आ गया तीस अंश, यानी कि डी कितना वैल्यू कितना आया तीस अंश आया, डी कितने का है तीस अंश का है। आगे देखिए एक और पॉइंट दिया है, किसी त्रिभुज के भुजा के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समानांतर होती है। हमने एक भुजा, एक त्रिभुज ले लिया, ये लीजिए हमने त्रिभुज ले लिया, कह रहा है इसकी भुजा के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समानांतर होती है। हम दो भुजाओं को ले लेते हैं, इस भुजा का आधा यहाँ पे है और इस भुजा का आधा यहाँ पर है। अब इन दो बिंदुओं को जब हम मिलाएंगे तो जो रेखा बनेगी वो इसके समानांतर होगी। समानांतर रेखा जानते हैं जो कभी आगे कितना ही आगे बढ़ा लीजिए कभी मैच नहीं करेंगे, कभी मिलेंगी नहीं, ना ही एक दूसरे से बहुत ज्यादा दूरी पे चलेंगे, वरन इनके बीच में जो दूरी बनी है वो बराबर दूरी बनी रहेगी। तो ये देखिए आपका ये समानांतर और समांतर रेखाओं का जो होता है, देखिए मान लीजिए अगर ये साठ अंश का है तो इसकी वैल्यू भी साठ अंश ही आई है, अगर ये तीस का है तो इसकी वैल्यू भी तीस अंश ही आएगी। यानी कि समानांतर रेखाओं के जो बराबर संगत कोण होते हैं वो क्या है, आपस में बराबर होते हैं। ये एक पॉइंट। एक और पॉइंट देख लेते हैं हम यहाँ पे, देखिए दिया है समबाहु त्रिभुज के भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाकर त्रिभुज बनाया जाए तो बने त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे चार गुणे बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है। कैसे देखते हैं, एक त्रिभुज बनाते हैं, ये कौन सा त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज। बात को ध्यान दीजिए, यानी कि इसकी सभी भुजाएं क्या हैं, बराबर हैं। और क्या कह रहा है कि समबाहु जो त्रिभुज है भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिला दे, यहाँ से इसका मध्य बिंदु ये है, यहाँ से इसका मध्य बिंदु और यहाँ से इसका मध्य बिंदु। अब इनको मिला देते हैं ऐसे, ये हो गया और ये हो गया। त्रिभुज बनाया जाए तो बने त्रिभुज का, ये भी तो एक त्रिभुज बन गया। कह रहा है इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, क्षेत्रफल कह रहा है एक बटे में चार गुणित बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या है, मान लीजिए हमारा क्षेत्रफल क्या है एक बटे चार, पहले हम कर लेते हैं एक बटे चार, और बड़े त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है सोलह वर्ग में आया है हमारा सोलह, काट देंगे चार चौके यानी कि चार आया। सीधे सीधे समझ लीजिए जो भी क्षेत्रफल है उसे चार पार्ट में तोड़ दीजिए। क्यों? क्योंकि हमें कितने त्रिभुज बनाने हैं उतने ही क्षेत्रफल में हमको चार और बराबर बराबर बनेंगे, तो एक दो तीन चार, चार बन गए, इसलिए आपका क्या आया, चार आंसर भी आ गया। अगला पॉइंट देखते हैं। अब प्रश्न होगा आपसे कि अंतः केंद्र किसे कहते हैं। अंतः केंद्र क्या है, कोणों के समद्विभाजक के द्वारा जो लाइनें मिल हम खींचते हैं तो वो लाइनें कहीं ना कहीं एक बिंदु पर मैच होती हैं। यही बिंदु आपका अंतः केंद्र कहलाता है। चित्र बनाते हैं, त्रिभुज बना दिया हमने एक, ठीक है, त्रिभुज बन गया। अब कह रहा है कि कोणों के, यहाँ पे मान लीजिए ये साठ का है, ये साठ का, ये साठ का, इसका समद्विभाजक करते हैं। यहाँ पे हमने किया, इसको प्रकाल पट्टी की सहायता से जब काटा तो यहाँ काटा, और इसको हमने किया तो ये यहाँ पे आया। तो देख रहे हैं ये जो बिंदु है ये क्या कहलाता है, अंतः केंद्र, त्रिभुज का अंतः केंद्र कहलाता है। अब देखिए यहाँ पे परिकेंद्र दिया है। परिकेंद्र क्या है, भुजा के समद्विलंब, एक त्रिभुज बनाते हैं, समद्विलंब यानी कि किसी रेखा पे समद्विलंब भी होता है, ऐसे हम कर दे तो ये हमेशा नब्बे अंश का आना चाहिए। तो इस भुजा पे अगर हम समद्विलंब करते हैं तो यहाँ से इसको डायरेक्टली आधा कर देंगे तो ये ऐसे निकलेगा, इसको करते हैं तो ये डायरेक्टली ऐसे निकलेगा। देखिए मैं तो यहाँ ऐसे समझा रही हूँ, बट आप प्रकाल पट्टी की सहायता से कीजिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा। और ये हम इसको करें तो ये डायरेक्टली ऐसे जाएगा, यानी कि तीनों जो रेखाएं हैं वो एक बिंदु में आपस में टच होंगी। तो ये जो बिंदु हमें मिला है ये क्या कहता है आपका परिकेंद्र। देखिए भुजा को समद्विलंब करने से हमको परिकेंद्र मिलता है और वहीं कोणों के समद्विभाजन द्वारा हमें अंतः केंद्र प्राप्त होता है। तो फ्रेंड्स अभी के लिए केवल इतना। वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।